रहमत खुदा की तेरी चौखट पर नज़र आए, हर लम्हा तेरी तकदीर संवरती नज़र आए। बिन मांगे तुझे मिले तू जो चाहे, कर कुछ ऐसा काम कि दुआ खुद तेरे हाथों को तरसती नज़र आए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विक्रम सिंह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है BSLD education adda। जैसा कि दोस्तों हमारी डेमो क्लास चल रही है और हमारा जो टॉपिक है वो है भारत में MUGHAL SAMRAJYA KI NEEV कैसे पड़ी, जिसका ये थर्ड पार्ट है दोस्तों, ठीक है। और सेकंड पार्ट और फर्स्ट पार्ट मैंने इस टॉपिक के ऊपर डाल दिया है, आप चाहें तो वहाँ से भी देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से भी देख सकते हैं दोस्तों। और बाबर जो है वो भारत की ओर एंट्री करता है और प्रमुख अभियान एवं युद्ध करता है, तो उन्हीं युद्धों और एवं अभियानों को हम आज तीसरे पार्ट में समझेंगे। और ये जो हमारा टॉपिक है भारत में MUGHAL SAMRAJYA KI NEEV, आज इसी तीसरे पार्ट में हम इसको समाप्त कर देंगे। उसके बाद में फिर हम आपको MUGHAL SAMRAJYA के जितने भी शासक हुए हैं उनके बारे में अच्छे से और डिटेल से समझाएंगे, उनकी बारीकियों के बारे में बताएंगे दोस्तों, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने बताया दोस्तों आपको कि बाबर जो है उसने फरगना एवं काबुल को अपने भाई मिर्जा को सौंपकर वह क्या करता है, वह भारत की ओर प्रस्थान कर जाता है, भारत की तरफ आ जाता है। और कहाँ से एंट्री करता है, उत्तर पश्चिम पंजाब के क्षेत्र के आसपास से वह एंट्री करता है, जो वर्तमान में पंजाब के आसपास का क्षेत्र कहलाता है, ठीक है। इस तरह से बाबर जो है भारत में एंट्री करता है और एंट्री करने के बाद में प्रमुख शासकों एवं कबीलाई लोगों से उसके युद्ध भी होते हैं, कि प्रमुख युद्ध या प्रमुख अभियान वह करता है। तो इन्हीं अभियान एवं युद्धों के बारे में हम जानेंगे कि भारत में जब एंट्री करता है बाबर तो किस तरीके से अभियानों को करता है और ऐसा क्या मोड़ आता है कि वह MUGHAL SAMRAJYA की नींव रख देता है भारत में। तो चलिए आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं भारत, बाबर जो है जब भारत की ओर आने पर, बाबर जब भारत की ओर आया तो उसने प्रमुख अभियान चलाए। इन्हीं अभियानों को आप युद्ध भी कह सकते हैं। जैसे कि हम बात करते हैं प्रथम अभियान जो उसने चलाया बाबर ने वो 1519 में चलाया और ये किसके विरुद्ध चलाया था, तो ये एक यूसुफजई जाति थी, उसके विरुद्ध में इसने क्या चलाया, अभियान चलाया। और इसी इन्हीं जातियों से इसने बागौर एवं भेरा के किलों को जीत लिया, ठीक है, बाबर ने, ठीक है। इसी प्रथम अभियान में जो कि 1519 में हुआ था यूसुफजई जाति के विरुद्ध, बाबर ने इस अभियान में पहली बार बारूद का भी प्रयोग किया था, ठीक है, जिसका जिक्र बाबर ने खुद बाबरनामा में, मतलब अपनी आत्मकथा में किया है, ठीक है। बाबर का दूसरा अभियान जो शुरू होता है वो भी 1519 में ही शुरू होता है। ठीक है, 1519 में प्रथम अभियान है और 1519 में ही दूसरा अभियान बाबर शुरू करता है और पेशावर पर चढ़ाई करके पेशावर को भी क्या करता है, जीत लेता है। ये जितने भी जो एरिया हैं या क्षेत्र हैं ये पंजाब के आसपास के ही क्षेत्र थे। अगर प्रेजेंट में पेशावर की बात करें तो पाकिस्तान में है, लेकिन अगर हम पास्ट में जाते हैं या भूतकाल में जाते हैं तो हम इसको उत्तर पश्चिम पंजाब का नाम देंगे। ठीक है, अब दूसरा अभियान जीतने के बाद में बा, बा, बाबर का तीसरा जो अभियान होता है वो 1520 में बाबर तीसरा अभियान करता है और पुनः बागौर, भेरा को एवं सियालकोट और सैयदपुर को जीत लेता है। ठीक है, चूंकि बाबर ने प्रथम अभियान में जो कि यूसुफजई जाति के विरुद्ध किया था उसमें बागौर एवं भेरा को जीत लिया था, लेकिन जो यूसुफजई जाति के लोग थे वो बहुत ज़्यादा आक्रमणकारी थे, इसलिए उन्होंने पुनः ही बागौर एवं भेरा को जीत लिया था। इसी के लिए बाबर ने फिर सेकंड अभियान जब जीता उसके बाद में आराम करके थोड़ा सा तीसरा अभियान शुरू किया 1520 में, फिर पुनः बागौर एवं भेरा को बाबर ने जीत लिया और उसी के साथ साथ सियालकोट एवं सैयदपुर को भी बाबर ने जीत लिया। बाबर ने तीन अभियान किए। उसके बाद में हम थोड़ा सा मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ठीक है, बाबर जो था जब भारत की ओर चल रहा था, जब एंट्री कर रहा था भारत में, तो उस समय बाबर के भारत के भारत आगमन पर एवं उसके आक्रमण के समय या दौरान वहाँ पर कुछ राज्य थे और वहाँ के कुछ शासक थे, तो उनके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि वहाँ पर जब बाबर एंट्री कर रहा था तो उस समय किस राज्य का कौन सा शासक था। ठीक है, दिल्ली पर जो काबिज थे वो इब्राहिम लोदी थे, जो कि एक अफगानी थे। ठीक है, लोदी वंश के थे इब्राहिम लोदी, जो कि गद्दी पर 1517 से 1526 के बीच में रहे दिल्ली की गद्दी पर इब्राहिम लोदी। उसके बाद में एक विजयनगर साम्राज्य था या विजयनगर राज्य था, जिसके शासक जो थे वो कृष्णदेव राय थे, जब बाबर भारत पर एंट्री कर रहा था उस समय की बात है। ठीक है, बंगाल के जो शासक थे उस समय वो नुसरत शाह थे। गुजरात के जो शासक थे उस समय वो बहादुर शाह थे। मेवाड़ के जो शासक थे उस समय वो राणा सांगा थे। राणा सांगा भी आएंगे तो इनको इनवाइट करेंगे भारत पर आक्रमण करने के लिए, और बाबर और राणा सांगा के बीच में एक संधि भी होती है, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे अभी। ठीक है, एक मालवा के शासक थे जिनका नाम था महमूद शाह, ये भी उस समय प्रेजेंट में शासक थे मालवा के। उसके बाद में एक कश्मीर के भी एक शासक थे मोहम्मद शाह, और सिंध में भी एक शासक शासन कर रहे थे, उनका नाम था शाहबेग अरमून। ठीक है, तो जब बाबर ने भारत पर एंट्री करी थी उस समय, तो ये शासक जो थे उस समय प्रेजेंट में शासन कर रहे थे। ठीक है, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग राज्यों में अपना शासन कर रहे थे। चलिए, बाबर के तीन अभियान कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन जो चौथा अभियान है ये सबसे ज़्यादा वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट मैं इस अभियान को कहूँगा, क्योंकि इसी अभियान से ही बाबर की तकदीर उलटने वाली है। ठीक है, चलिए देखते हैं कैसे। तो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये अभियान है, चौथा अभियान। बाबर ने जो चौथा अभियान किया ये 1524 में किया। ठीक है, इस अभियान के दौरान बाबर ने लाहौर, सुल्तानपुर, दीवालपुर आदि इन क्षेत्रों को जीत लिया। ठीक है, अब एक बात बताइए, बाबर जो है अभी तक चार अभियान किया है और चारों अभियानों को जीतता हुआ आया है, जो कि पंजाब के आसपास के क्षेत्र थे। ठीक है, अब पंजाब के आसपास के क्षेत्र थे तो यहाँ पर पंजाब में जो सूबेदार रहा होगा तो उसके कानों तक तो खबर जाएगी ही, क्योंकि ये जो क्षेत्र हैं ये लाहौर, सुल्तानपुर, दीवालपुर, ये सब पंजाब के आसपास के क्षेत्र हैं। ठीक है, इसलिए जब पंजाब का जो सूबेदार था वो था यहाँ पर दौलत खां। ठीक है, दौलत खां जो था वो शुरू से ही था तो अंडर में ही इब्राहिम लोदी के। ठीक है, क्योंकि इब्राहिम लोदी ने ही इसको क्या किया था, यहाँ का पंजाब का सूबेदार बनाया था। तो इसको एक मौका मिला कि इसको जब पता चला कि जो एक व्यक्ति व्यक्ति है बाबर, जो अभी तक पंजाब के आसपास के क्षेत्रों को जीतता हुआ आ रहा है, तो क्यों ना इससे मुलाकात की जाए। ठीक है, चूँकि अब इससे मुलाकात क्यों की जाए, क्योंकि इसके मन में एक लालच था दोस्तों। इसके मन में क्या लालच था? इसके मन में लालच था कि यह पंजाब पर स्वतंत्र राज्य की स्थापना करे करे मतलब स्वयं हुकूमत चलाए पंजाब पर। इसीलिए यह दौलत खां जो था यह आलम खां के पास गया। ठीक है, किसके पास गया? आलम खां। अब आलम खां कौन थे? आलम खां जो थे यह इब्राहिम लोदी के चाचा थे, जो कि इब्राहिम लोदी से बहुत ज़्यादा जलते थे। ठीक है, इब्राहिम लोदी, ये आलम खां जो थे ये चाहते थे कि इब्राहिम लोदी जो है ये गद्दी से हट जाए। ठीक है, उन्होंने काफ़ी षड्यंत्र भी रचे लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ था। उसके बाद में इन दोनों ने क्या किया, इन दोनों ने एक योजना बनाई कि हम लोग बाबर को क्या करते हैं, दिल्ली पर आक्रमण करने का निमंत्रण देते हैं। और दिल्ली पर कौन बैठा है इस समय? इब्राहिम लोदी। तो हम लोग अगर इब्राहिम लोदी को हरा देंगे तो आप आलम खां जी, दौलत खां कह रहे हैं आलम खां से कि आप है ना इनको इनवाइट करें, हम लोग मिलकर इनको इनवाइट करते हैं बाबर को, और बाबर जो है अगर इब्राहिम लोदी को हरा देंगे तो आलम खां आप गद्दी पर बैठ जाओगे और मैं दिल पंजाब पर स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर लूँगा। ठीक है, चूँकि आलम खां जो था इसकी भी मंशा ये थी कि यह दिल्ली पर शासन करे, दिल्ली की गद्दी पर बैठे, इसलिए इन दोनों ने क्या किया, बाबर को क्या किया, आक्रमण, भारत पर आक्रमण करने के लिए इनवाइट किया कि आप पंजाब के आसपास के क्षेत्र में क्या कर रहे हैं, आप एक काम कीजिए दिल्ली की तरफ आइए और दिल्ली के राजा से लड़िए। ठीक है, इन दोनों का जो मतलब था बस केवल इतना ही था कि इब्राहिम लोदी जो है उसको दिल्ली की गद्दी से हटाना और अपनी मंशाओं को पूरा करना। ठीक है, उसके बाद में इन दोनों ने प्लान बनाकर क्या किया, योजना बनाकर क्या किया, दौलत खां के पुत्र दिलावर खां को बाबर की शरण में भेजा और बाबर से मुलाकात करी दिलावर खां ने कि आप हमारे साथ में हो लीजिए और इब्राहिम लोदी को आप हरा दीजिए। इस तरह से इन लोगों ने क्या किया, <coughs> एक षड्यंत्र रचा। ठीक है, तो बाबर ने भी कहा कि ठीक है, हम इस पर विचार करेंगे, हम देखेंगे। इस तरह से ये सारी चीज़ें हुई। लेकिन इसी बीच जब बाबर जो था काफ़ी क्षेत्रों को जीतता हुआ आ रहा था, तो ये सारी जो घटनाएं हैं ये और भी शासकों के पास पहुंचेंगी। तो एक मेवाड़ के शासक थे जिनका नाम था राणा सांगा। ठीक है, राणा सांगा ने भी विचार बनाया, क्योंकि ये भी चाहते थे, इनकी भी मंशा यही थी कि यह दिल्ली पर शासन करें और अगर बाबर इनके साथ मिल जाए तो इब्राहिम लोदी को हराकर हम क्या करेंगे, दिल्ली पर शासन करेंगे। ठीक है, ऐसी इनकी मंशा थी। तो इन्होंने भी क्या किया, बाबर को इनवाइट किया <coughs> कि आप दिल्ली पर आक्रमण कीजिए, मतलब भारत पर आक्रमण कीजिए। ठीक है, और इसका जिक्र जो मिलता है, राणा सांगा ने बाबर को ही इनवाइट किया था कि आप दिल्ली पर आक्रमण कीजिए, उसके शासक को परास्त कीजिए, जिसका जिक्र बाबरनामा में मिलता है। इसका, इसका जिक्र खुद बाबर ने किया है कि मुझे जो इनवाइट किया था भारत पर आक्रमण करने के लिए वो राणा सांगा ने किया था। ठीक है, इसी बीच बाबर और राणा सांगा के बीच में एक गुप्त संधि होती है। ठीक है, बाबर और राणा सांगा के बीच में क्या होती है, एक गुप्त संधि। ठीक है, ये लोग तो हैं, इन लोगों ने तो अपनी योजना बाबर के सामने रख दी। अब इनकी जो योजना है, ये दोनों आपस में एक गुप्त संधि करते हैं। उस गुप्त संधि में पहला पॉइंट क्या होता है, तो उस गुप्त संधि में पहला पॉइंट ये होता है कि जो दौलत खां है, जो कि पंजाब का सूबेदार है, और आलम खां है जो कि इब्राहिम लोदी के चाचा हैं, इनको तो सबसे पहले रास्ते से हटाओ। पहली कंडीशन ये थी। ठीक है, दूसरी कंडीशन ये थी इस संधि में कि इब्राहिम लोदी को हराने में आपकी मदद करूंगा। इस बात को कौन कहता है, तो इस बात को राणा सांगा कहते हैं कि हम इब्राहिम लोदी को हराने में आपकी मदद करेंगे। तो बाबर कहते हैं ठीक है, आप मेरी मदद कीजिएगा। और एक कंडीशन ये थी इसमें कि दिल्ली की गद्दी का फैसला हम बाद में करेंगे, मतलब जो भी डिसाइड होगा हम बाद में डिसाइड करेंगे। ऐसी इन संधियों में पंक्तियाँ थीं। ठीक है दोस्तों, ऐसा विचार इसमें प्रकट किया गया था। फिर बाबर क्या करते हैं, क्योंकि इस संधि में कहा गया था कि दौलत खां और आलम खां को बीच रास्ते से, मतलब रास्ते से हमें हटाना है। तो इसी बीच बाबर क्या करते हैं, अपना पांचवा अभियान शुरू करते हैं 1526 में। ठीक है, 1526 में बाबर क्या करते हैं, अपना पांचवा अभियान शुरू करते हैं। और इस अभियान में बाबर जो हैं वो अपने साथ अपने पुत्र हुमायूं को भी लेके आते हैं, वह उनकी सेना को भी साथ में लेके आते हैं। ठीक है, उस समय जो हुमायूं थे वो बदख्शां के सूबेदार थे और बदख्शां के सूबेदार हुमायूं 1520 से 1529 तक रहे, जब तक कि बाबर की मृत्यु नहीं हो जाती है तब तक 1529 तक जो हुमायूं थे वो बदख्शां के सूबेदार रहे।
ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ जाता है कि हुमायूं के गद्दी पर बैठने से पहले हुमायूं जो थे वो कहाँ के सूबेदार थे? तो जो हुमायूं थे वो बदख्शां के सूबेदार थे। पांचवें अभियान में क्या होता है कि यह पंजाब पर चढ़ाई कर देते हैं। ठीक है, और पंजाब का सूबेदार कौन होता है? दौलत खां और आलम खां। इन दोनों ने जो योजना बनाई थी, ठीक है, ये बेचारे बिना लड़े ही क्या कर देते हैं, आत्मसमर्पण कर देते हैं, क्योंकि ये डरे हुए थे, ये क्या करते हैं, आत्मसमर्पण कर देते हैं। अच्छा, अभी तक उसने पंजाब के कई क्षेत्रों को जीत लिया है बाबर ने, लेकिन इसकी भनक अभी तक इब्राहिम लोदी को नहीं लग पाई है। ठीक है, क्यों नहीं लग पाई है? क्योंकि ये जो था आलम खां, कहते हैं ना घर का बेदी लंका ढाए, वही हिसाब था इसका। इसने अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन लीक नहीं होने दी थी कि कोई व्यक्ति है, कोई बाबर है, कोई तुर्की व्यक्ति है जो भारत में अभी तक आक्रमण कर रहा है और पंजाब के आसपास के सभी क्षेत्रों को जीतता हुआ जा रहा है। तो इसने ऐसा इब्राहिम लोदी को कोई फील नहीं होने दिया था। इब्राहिम लोदी अगर रिपोर्ट चाहते लेते भी थे इनसे तो ये बोल देते कि नहीं सब बढ़िया है, सब ठीक ठाक अच्छे से चल रहा है। तो ये सारी परेशानियां थी। लेकिन बाद में जब इब्राहिम लोदी को इसके बारे में पता चला तो इब्राहिम लोदी ने क्या किया, आलम खां अपने चाचा की मृत्यु कर दी, मतलब इसकी हत्या करवा दी। ठीक, <coughs> छठवां अभियान शुरू होता है <coughs> और ये अभियान जो है या ये जो युद्ध है ये 21 अप्रैल 1526 में होता है। ठीक है, और इसी छठे अभियान को बाबर के पानीपत का प्रथम युद्ध के नाम से जाना जाता है। पानीपत कहाँ पड़ता है? हरियाणा साइड में। ठीक है, और इसी युद्ध से बाबर जो है वो MUGHAL VANSH की स्थापना करता है या नींव डालता है। तो चलिए देखेंगे, अभी थोड़ा सा समझ समझ लेते हैं इस चीज़ों को। ठीक है, चलिए अब क्या होता है, जब इब्राहिम लोदी को पता चलता है कि उसके चाचा आलम खां ने उसके साथ इतनी गद्दारी की है और वह दुश्मन के साथ मिला हुआ था, तो इब्राहिम लोदी क्या करते हैं, अपने चाचा को अपने चाचा की हत्या करवा देते हैं। उसके बाद में निर्णय लेते हैं कि वह बाबर से युद्ध लड़ेंगे। ठीक है, और अपनी जो प्रकाष्ठा है उसको बचाएंगे। उसके बाद में इब्राहिम लोदी युद्ध इब्राहिम लोदी जो हैं वो युद्ध के लिए तैयार हो जाते हैं। उसके बाद बाबर भी युद्ध के लिए तैयार हो जाते हैं। ठीक है, अच्छा अब अब इब्राहिम लोदी जो थे वो 1517 से 1526 के बीच में गद्दी पर बैठ चुके थे। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं। <coughs> इब्राहिम लोदी की जो सेना थी वो एक लाख से अधिक सेना थी इब्राहिम लोदी की। अब आप सोचिए, इब्राहिम लोदी की एक लाख से अधिक अफगानी सेना थी, उसके बाद भी इब्राहिम लोदी क्यों हारा? चलिए उस पर भी बात कर लेते हैं। ठीक है, और बाबर के पास जो सेना थी वो समथिंग समथिंग करीबन बारह हज़ार के समथिंग बाबर के पास सेना थी। लेकिन बाबर के पास में चालाकी और चतुराई भरी समझ थी दोस्तों। ठीक है, बाबर के पास क्या थी? चालाकी एवं चतुराई भरी समझ थी, और इसके आधार पर ही बाबर ने पानीपत का प्रथम युद्ध इब्राहिम लोदी से जीता था।
चलिए देखते हैं तो क्या समझ थी और क्या चतुराई थी। तो बाबर ने पहली बार तोपखाने का इसमें इस युद्ध में प्रयोग किया, ठीक है। और उसने कौन सी तोपों का यूज़ किया? एक तो थी दुर्ग भेदी तोप, ठीक है, एक थी अरावा भारी। दुर्ग भेदी तोप जो थी वो बड़े बड़े किलों एवं किलों को तोड़ने का काम करती थी, लेकिन आरा भारी जो तोप थी वह क्या कर रही थी, वह ऊपर से बरसाकर लोगों को ख़त्म कर रही थी, ठीक है। अच्छा, इसके जो प्रसिद्ध तोपची थे उस्ताद अली और मुस्तफ़ा, ये तोप चलाने में बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट थे, ठीक है। और इन्होंने ही तोप सजाने की उस्मानी या रूमी पद्धति का भी आविष्कार किया था। उसके बाद में बाबर ने इस युद्ध में एक चालाकी और दिखाई कि तुलगमा युद्ध पद्धति को अपनाया, ठीक है। और ये युद्ध पद्धति उसने मंगोलों के उज़्बेकों के द्वारा अपनाई थी, ठीक है। अब उज़्बेक कौन थे तो थोड़ा सा देख लेते हैं।
अच्छा फ्रेंड्स, उज़्बेक जो थे वो मंगोलियाई कबीले के जो उच्च सरदार होते थे उनको उज़्बेक कहा जाता था और यही मंगोलों से, मंगोलों के उज़्बेकों से बाबर ने तुलगमा युद्ध पद्धति को अपनाया। ये तुलगमा युद्ध पद्धति जो थी ये तीन तरफ से दुश्मन को घेरने वाली पद्धति थी, ठीक है। तीन तरफ से क्या करता था बाबर, बाबर ने क्या किया था, इब्राहिम लोदी की सेना को तीनों तरफ से घेर लिया था और तीनों तरफ से उसने तीर एवं तोपों का प्रयोग शुरू कर दिया और बरसाना शुरू कर दिया। इस वजह से अफगानी जो सेना थी वो घबरा गई और तितर-बितर हो गई और कहीं ना कहीं इब्राहिम लोदी को भी वो तीर लगे और इस वजह से उनका जब राजा ही मूर्छित होकर गिर पड़ेगा, उसकी मृत्यु हो जाएगी, तो सेना तो है जो वो अपने आप ही ऑटोमेटिकली भग जाएगी। तो ये सारी चीज़ें थी। उसके बाद में इसी के साथ में इब्राहिम लोदी जो था वो बुरी तरह से हार गया और उसकी मृत्यु हो गई। और इसी के साथ में दिल्ली पर जो दिल्ली सल्तनत थी वहाँ पर दिल्ली से लोदी वंश का अंत हो गया और भारत में एक नए वंश की स्थापना शुरू हुई, ठीक है। नए वंश की स्थापना शुरू हुई उससे पहले एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि बाबर और राणा सांगा के बीच में एक संधि हुई थी ना कि राणा सांगा जो है वो बाबर की हेल्प करेगा इब्राहिम लोदी को हराने में, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था, ठीक है। हेल्प करने से राणा सांगा ने क्या कर दिया था, मना कर दिया था, क्योंकि उसे लगा कि अगर बाबर जीत गया तो वह गद्दी खुद छीन लेगा, मतलब गद्दी पर खुद बैठ जाएगा, और वह बाबर को गद्दी के लायक भी नहीं समझता था। इसीलिए उसने साफ इनकार कर दिया कि भैया आप अकेले लड़ो, मैं आपकी हेल्प नहीं करूंगा और इस संधि को मैं तोड़ता हूं, इस तरीके से, ठीक है। और इसी के साथ बाबर जब इब्राहिम लोदी को हरा देता है तो वह एक नए MUGHAL VANSH की स्थापना करता है भारत में, ठीक है। कब करता है? इस 1526 में 21 अप्रैल को MUGHAL VANSH की स्थापना करता है। अब MUGHAL VANSH की स्थापना क्यों करी, चगताई वंश की क्यों नहीं करी? क्योंकि था तो चगताई वंश से भी संबंधित। चूंकि जो बाबर था वो अपनी माँ कुतलुग निगार खां बेगम जो थी क्योंकि कुतुब निगार खां बेगम मंगोलों से, मंगोलियाई कबीले की थी, इसलिए बाबर जो था वो शुरू से ही अपने माँ के वंशजों की तरफ से काफ़ी आकर्षित था, इसलिए उसने मंगोलों से मंगोल हटाकर मुगल कर दिया। ठीक है, इसलिए उसने एक अलग नए वंश की स्थापना करी, MUGHAL VANSH की। ठीक है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा। उसके बाद में बाब-, बाबर जब जीत जाता है तो जीत की खुशी का जो इजहार करता है तो क्या करता है, यहाँ पर दिल्ली पर जब आक्रमण करता है तो जो भी धन उसको मिलता है, जो लूटा हुआ धन होता है, वह अपने राज दरबारियों में, सेना में, अपने परिवार में, अपनी काबुल की जनता में, वह अपने नौकरों में क्या करता है, उस धन को बराबर बांट देता है। और उस धन को बराबर जब बांट देता है तो इसीलिए बाबर की उदारता के कारण बाबर को कलंदर की भी उपाधि दी जाती है। कलंदर का अर्थ होता है बड़े दिल वाला भी होता है, और ऋग्वेद में कलंदर को किले को तोड़ने वाला भी कहते हैं। ठीक है, और इसी में ही हुमायूं, बाबर जब खुश हो जाते हैं दिल्ली को जीतने के बाद में, तो बाबर क्या करते हैं, हुमायूं को कोहिनूर हीरा देते हैं इस खुशी में। ठीक है, जो कि हुमायूं ने क्या किया था, ग्वालियर के राजा विक्रमजीत से छीना था। इस तरह से भारत पर MUGHAL SAMRAJYA की स्थापना हो जाती है। ठीक है दोस्तों, तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपको एक टॉपिक जो रह गया है चंगेज़ खां का, वो भी मैं आपको इसी टॉपिक में बता दूँ, जिससे कि हमारा जो चंगेज़ खां रह गया है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। चूँकि हम जानते हैं बाबर जो हैं उनकी माँ जो थी वो कुतलुग निगार खां बेगम थी, जो कि किस वंश से संबंधित थी, मंगोल वंश से, मतलब मंगोलियाई कबीले की थी। ठीक है, और जो चंगेज़ खां था वो भी मंगोल वंश से ही संबंधित था। ठीक है, और उनकी माँ जो थी वो चंगेज़ खां की वंशज थी, उनके परिवार से, ठीक है, संबंधित थी। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं, थोड़ा सा चंगेज़ खां के बारे में जानते हैं। ठीक है, चंगेज़ खां का जो जन्म हुआ था वो 1166 में एक मंगोलियाई कबीले में हुआ था, चीन के आसपास के क्षेत्र में। ठीक है, इनके पिता जो थे वो यंगूसी बताकूर इनके पिता का नाम था, जो कि मंगोलियाई कबीले के सरदार थे, मतलब मुखिया थे। जब चंगेज़ खां जो थे वो 10 वर्ष की उम्र के थे तो तब इनकी मृत्यु हो जाती है, इनके पिता की बताकूर की मृत्यु हो जाती है। पिता की मृत्यु के बाद में ये बहुत संघर्ष करते हैं और, और ये इतने क्रूर थे कि इनको कोई, जब ये किसी भी युद्ध में जाते थे तो वहाँ पर बर्बादी के निशान छोड़कर चले जाते थे। ठीक है, चंगेज़ खां जो थे इनका असली नाम जो था वो तैमूजीन था, ठीक है, ना कि चंगेज़ खां। ठीक है, अभी बताते हैं कि चंगेज़ खां इनका नाम कैसे पड़ा। उसके बाद में हम लोग बात करें तो चंगेज़ खां जब इक्यावन वर्ष की उम्र में आए तो उसके बाद में यह पंद्रह सौ बारह सौ छः से बारह सौ सत्ताईस के बीच में मंगे, मंगोलियाई कबीले के लोग क्या करते हैं, इनको अपना सरदार बना देते हैं। कितनी एज में? इक्यावन वर्ष की एज में, क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत करी थी और काफ़ी शक्तिशाली व्यक्ति थे। अपनी कुशलता के कारण इनको मंगोलियाई लोग क्या करते हैं, अपना सरदार नियुक्त कर देते हैं और उनको कगान की उपाधि दे देते हैं। कगान का अर्थ होता है खान से, सम्राट से, सरदार से। इसीलिए चंगेज़ खां के नाम के पीछे खान लगा हुआ है, जो कि कगान से ही इसका अर्थ निकलता है। ठीक है, चंगेज़ खां इनको जो उपाधि दी गई थी वो इन्होंने अपनी कुशलता के बल पर चंगेज़ खां की उपाधि धारण करी थी। ठीक है, जिसको विश्व समुद्र या विश्व सम्राट भी कहा जाता है। चंगेज़ खां की मृत्यु जो हुई थी वो घोड़े से गिरकर 1227 में इनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, चंगेज़ खां के साम्राज्य के बारे में अगर हम बात करें तो चंगेज़ खां का जो साम्राज्य था वो तीन करोड़ तीस लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। मतलब पूरी दुनिया के 22% भाग पर इन्होंने अपना साम्राज्य स्थापित किया था। इतने क्रूर शासक थे कि जहाँ भी जाते थे बस बर्बादी के निशान ही छोड़कर जाते थे। ठीक है, तो इन्होंने जो अपने साम्राज्य को बढ़ाया वो रूस, उज्बेकिस्तान, हंगरी, चीन, अफगानिस्तान, ईरान, इराक, अरब साइड पूरा का पूरा क्षेत्र, कहें अगर हम बात करें तो पूरा यूरोप और आधे से ज़्यादा यूरोप और आधे से ज़्यादा एशिया के क्षेत्र को पर इन्होंने अपना कब्जा कर लिया था। और हम बात करें तो चंगेज़ खां जो था ये दुनिया का सबसे क्रूर शासक था। ठीक है, इसने अपने समय की करीब करीबन 11% जनसंख्या का कत्ल करवा दिया था। अगर बात करें तो करीबन 4 करोड़ लोगों को इसने मरवा दिया था, इसलिए ये क्रूर शासक था। ठीक है, चंगेज़ खां जो था इसने 1219 में ईरान पर आक्रमण किया, जहाँ का जो शासक था वो खारजम था। ठीक है, और इसने ईरान की करीबन 75% जनसंख्या को ख़त्म कर दिया था। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं तो कितना क्रूर शासक रहा होगा ये। ठीक है, चंगेज़ खां। उसके बाद में खारजम जो था ईरान का शासक, इसका जो पुत्र था ये भागता हुआ भारत की तरफ आया और इल्तुतमिश से हेल्प मांगने के लिए ये आया, बट इल्तुतमिश ने इसको मना कर दिया चंगेज़ खां के डर से। इस यही कारण था कि चंगेज़ खां जो था वो भारत पर आते आते लौट गया। अगर इल्तुतमिश खारजम के पुत्र की मदद करता तो शायद चंगेज़ खां भारत की ओर आ जाता और यहाँ पर भी विनाशकारी प्रतिक्रियाओं को दोहराता। ठीक है, तो ये चीज़ें थी चंगेज़ खां से रिलेटेड। और एक चीज़ और बता दें कि चंगेज़ खां जो था उसके कुल सात बहन भाई थे। ठीक है, और इस तरह से चंगेज़ खां के बारे में कुछ छोटी मोटी चीज़ें थी जो मैंने आपको बताई। और अब हम MUGHAL KAAL की सीरीज़ शुरू करेंगे।
तो आप उसको भी देखिएगा, जिसमें हम MUGHAL SAMRAJYA के सभी शासकों के बारे में बारी दर बारी आपको समझाएंगे अच्छे से। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, शेयर कीजिएगा। और बहुत मेहनत लगती है इन ये नोट्स बनाने में, फिर आपको समझाने में। तो अच्छा लगे तो शेयर तो ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद, सत श्री अकाल, नमस्कार।